Hello friends and my student, pharmaceutical analysis BP102T के इस वीडियो में हम लोग यूनिट फाइव में लास्ट टॉपिक Polarography को आज यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। इस वीडियो में हम लोग जो हमारा Polarography है उसके इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, उसके प्रिंसिपल के बारे में बात करेंगे, ILKOVIC Equation के बारे में डिटेल में बात करेंगे और इस वीडियो के लास्ट में हम लोग देखेंगे कि हमारे वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि हमारे ILKOVIC Equation को यहाँ पे अफेक्ट करते हैं, जिनको हम लोग अपने एक्सपेरिमेंट में वहां पे अपने कंसिडरेशन में रखने का काम करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे Polarography उसके बारे में बात करते हैं तो ये यहाँ पे हमारे दो शब्दों से मिलके एक तरह से बना हुआ है। पहला है हमारा that is called the polaro. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो भी हमारे इलेक्ट्रोलाइट होते हैं उसके अंदर जो हमारे आयंस होते हैं उनके ऊपर जब हम लोग जो वोल्टेज है या जो हमारा पोटेंशियल है वो अप्लाई करते हैं तो उनका हमें वहां पे एक तरह का पोलराइजेशन देखने को प्राप्त होता है, जिसके थ्रू वो जो हमारा करंट है उसको वहां पे कैरी करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा यहाँ पे है दूसरा शब्द वो है हमारा ग्राफी। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में इसके नाम से इंडिकेटेड है कि यहाँ पे हम लोग एक तरह का कोई ग्राफ हम लोग प्रिपेयर करेंगे या कोई कर्व हम लोग प्रिपेयर करने का काम करेंगे। तो इस कंडीशन में क्या है कि जो हमारा होता है करंट और वोल्टेज का कर्व उसको हम लोग यहाँ पे सिंपली मेजर करने का एक तरह से काम करते हैं। तो इस कंडीशन में सबसे पहले हम लोग जो हमारा होता है Polarography उसकी हिस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो हमारे एक यहाँ पे वो साइंटिस्ट थे वो जेरो वो स्लेव हेरोवेस्की, इन्होंने इसको 1922 के आसपास इस जो एनालिटिकल मेथड है उसको यहाँ पे वो डेवलप किया था और इसके लिए इनको अप्रॉक्सीमेटली 1959 में जो होता है नोबेल प्राइज उससे अवार्डेड किया गया था। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा होता है यहाँ पे Polarography वो यहाँ पे किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो अगर हम लोग जो हमारा होता है Polarography उसके बारे में बात करते हैं तो ये अगेन हमारा एक प्रकार का इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड ऑफ जो एनालिसिस है वो होता है। तो इसके पहले हम लोगों ने बात किया था, हमारा था Conductometry और जो हमारा यहाँ पे था एक तरह से Potentiometry वो भी हमारे इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड ऑफ जो एनालिसिस है वो थे, और जो हमारा होता है Polarography ये भी हमारा एक प्रकार का इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड ऑफ एनालिसिस होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे एक तरह से Polarography है उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में जो हमारे होते हैं इलेक्ट्रोड्स होते हैं उनको जब हमारा जो होता है यहाँ पे सोल्यूशन उसके अंदर हम लोग करते हैं एक तरह से इमर्ज्ड हम लोग वहां पे करते हैं, और उस कंडीशन में अगर वोल्टेज को हम लोग वहां पे अप्लाई करते हैं तो इस कंडीशन में हमें वहां पे एक तरह का वो करंट वोल्टेज का जो कर्व है वो हमें वहां पे देखने को प्राप्त होता है, और इसी को हम लोग यहाँ पे एक तरह से मेजर करने का अपने जो हमारा होता है Polarography उसमें यहाँ पे काम करते हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस पेज पे यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं कि जो हमारा था वहाँ पे एक तरह से Potentiometry था, उसमें भी हम लोग एक वहाँ पे इंडिकेटर जो इलेक्ट्रोड था उसको उपयोग एक तरह से हम लोग कर रहे थे और जो हमारा वो रेफरेंस वहाँ पे इलेक्ट्रोड थे उसको भी हम लोग वहाँ पे एक तरह से उपयोग कर रहे थे। और जो हमारा था वहाँ पे वो रेफरेंस हमारा इलेक्ट्रोड था वो उसका जो हमारा था पोटेंशियल वो कांस्टेंट था, वो हमें वहां पे एक तरह से वो नोन था। और जो हमारा इंडिकेटर वहां पे इलेक्ट्रोड था वो हम लोग हमारा जो सैंपल होता था जिसकी हमें एनालिसिस करनी होती थी उसके अंदर हम लोग उसको इमर्ज करने का काम करते थे। तो अगर हम लोग इस टेक्निक के बारे में बात करते हैं तो इसमें भी हम लोग इंडिकेटर जो इलेक्ट्रोड है उसको उपयोग करते हैं और रेफरेंस इलेक्ट्रोड को हम लोग यहाँ पे भी उपयोग करते हैं। तो इस इस कंडीशन में जो हमारा इंडिकेटर यहाँ पे इलेक्ट्रोड होता है वो हमारा होता है ड्रॉपिंग मरकरी इलेक्ट्रोड होता है, जिसमें हम लोग जो हमारी होती है यहाँ पे ग्लास की वो कैपिलरी उसको वहां पे उपयोग एक तरह से करते हैं और उसमें एक प्रकार का हमारा ऑरिफिस होता है, वहां पे छोटा सा एक तरह का वो छिद्र होता है और उसके थ्रू हमारी होती वो मरकरी की ड्रॉप वो वहां पे हमें हैंगिंग होते हुए देखने को प्राप्त होती है, वो लटकते हुए देखने को प्राप्त होती है अगेंस्ट the gravitational force वहां पे हमें फॉर्म होते हुए देखने को प्राप्त होती है। जो हमारा ऑरिफिस होता है, छिद्र होता है, वहां से हमें जो हमारी होती है एक तरह से वो मरकरी की ड्रॉप वो वहां पे बनते हुए हमें देखने को प्राप्त होती हैं। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं कि जो हमारा यहाँ पे इलेक्ट्रोड है, इंडिकेटर हमारा इलेक्ट्रोड है, उसमें हम लोग अधिकतर जो हमारा होता है वो मरकरी उसी को क्यों उपयोग करते हैं, तो जो हमारी होता है एक तरह से वो मरकरी उसका जो हमारा मॉलिकुलर वेट है वो काफी हाई होता है, इसके कारण भी हम लोग इसको यहाँ पे करते हैं, प्रेफर करते हैं। इसका हमारा एक तरह से जो वो कंसिस्टेंसी है वो हमारा वो लिक्विड और जो हमारा होता है सॉलिड उसके बीच की हमारी वो कंसिस्टेंसी होती है, जिसके कारण भी हम लोग इसको यहाँ पे अधिकतर एक तरह से उपयोग करते हैं। आसान तरीके से कह सकते हैं कि ये तो एक तरह से वो ना हमारा होता है सॉलिड होता है और ना हमारा वो लिक्विड होता है, उसके बीच की एक अवस्था हमारा जो होती है वो मरकरी उसमें हमें देखने को प्राप्त होती है। और इसका एक और काफी इंपॉर्टेंट हमारा कारण होता है इसको यहाँ उपयोग करने का, वो ये होता है कि जो हमारी होती है एक तरह से वो मरकरी, इसका जो हमारा होता है वो है वो निगेटिव हमारा पोटेंशियल है वो हमें काफी हाई देखने को प्राप्त होता है, जिसके कारण की जो हमारा यहाँ पे होता है पोटेंशियल डिफरेंस वो हमें एक तरह से काफी हाई देखने को प्राप्त होता है, जिससे कि हमारा जो होता है मेजरमेंट वो काफी यहाँ पे आसान हमें होता हुआ देखने को प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में जो हमारा होता है अगला यहाँ पे electrode that is called the reference जो हमारा इलेक्ट्रोड है उसको भी हम लोग यहाँ पे उपयोग करते हैं। और इसमें हमारे वो कैलोमल एक तरह से इलेक्ट्रोड थे जिनको हम लोग जो हमारा Potentiometry है उसमें उपयोग कर रहे थे, उसी को हम लोग यहाँ पे भी हम लोग उपयोग करते हैं। और इसके ऊपर जो हमारा होता है पोटेंशियल वो हमारा जो होता है मेजरमेंट उसके दौरान वहां पे हमें कांस्टेंट मेंटेन रखने की आवश्यकता होती है, या इसका जो हमारा पोटेंशियल है वो कांस्टेंट होता है और हमें प्रॉपरली नोन होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे एक तरह से बात करते हैं कि जब भी हम जब यहाँ पे जो वोल्टेज है उसको अप्लाई करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे हमारे दोनों इलेक्ट्रोड हैं उसमें जो होता है वोल्टेज में चेंज वो हमें यहाँ पे वो देखने को एक तरह से प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में जो हमारे होते हैं इंडिकेटर हमारे एक तरह से होते हैं इलेक्ट्रोड, उसके ऊपर जो हमारा वो पोटेंशियल है वो हमें वहां पे हमारा होता है वो मेजरमेंट उस पर वहां पे एक तरह से वेरी होते हुए देखने को प्राप्त होता है, जिससे कि हम लोग जो हमारा होता है एक तरह से करंट और वोल्टेज का कर्व उसको हम लोग यहाँ पे फॉर्म करने का काम करते हैं। तो आसान तरीके से इस प्लेस पे हम लोग एक तरह से कह सकते हैं कि जब भी हमारा एक जो हमारे इलेक्ट्रोड्स है उनके वो बीच में जब हम लोग जो हमारा होता है यहाँ पे पोटेंशियल उसको जब हम लोग अप्लाई करते हैं अपने जो हमारे इलेक्ट्रोड्स हैं उनके वो बीच में, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारे होते हैं इलेक्ट्रोलाइट उसके अंदर जो आयंस होते हैं उनका हमें वहां पे वो एक तरह से पोलराइजेशन देखने को प्राप्त होता है, वो वहां पे हमें एक तरह से पोलराइज फॉर्म में कन्वर्ट होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और जब ये यहाँ पे होते हैं पोलराइज तो फिर वो जो हमारा होता है करंट उसको वहां पे कैरी वो करने का एक तरह से काम करते हैं। और इस कंडीशन में हमारा जो वहां पे होता है वो पोटेंशियल या जो हमारा होता है वोल्टेज और जो हमारा वो करंट वहां पे फ्लो होता है उसके वो बीच में हम लोग एक तरह का वो जो हमारा वो करंट वोल्टेज का कर्व है उसको यहाँ पे प्रिपेयर करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में जो भी हमारा इस प्लेस पे होते हैं इलेक्ट्रोड्स वो या जो हमारा इलेक्ट्रोलाइट का वहां पे होता है वो सोल्यूशन, वो हमारा कितना अमाउंट जो हमारा करंट है उसको वहां पे फ्लो एक तरह से कर रहा है, उसको जब हम लोग करते हैं मेजर तो उसके लिए जो हम लोग इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे उपयोग करते हैं that is called वो पोलरोग्राफ, या इसको हम लोग कहते हैं एक तरह से पोलरोग्राफिक सेल से हम लोग इसको यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग इस प्लेस पे जो हमारी एक काफी इंपॉर्टेंट इक्वेशन है ILKOVIC Equation, उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो अगर हम लोग जो हमारी होती है ILKOVIC Equation उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो हमारी इक्वेशन है ये हमारा जो वहां पे होता है करंट उसका जो होता है डिफ्यूजन उसके और जो हमारा वहां पे हमारे आयंस की कंसंट्रेशन है उसके बीच में एक रिलेशनशिप को डेवलप करने का काम करती है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस इक्वेशन के बारे में बात करते हैं तो इसमें जो हमारा वो डिफ्यूजन का एक तरह से वो करंट होता है, अगर हम लोग इस पेज पे उसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में हमारा जो होता है वो है वो डिफ्यूजन का वो करंट वो जब यहाँ पे होता है अराइज होता है तो उस कंडीशन में जो वहां पे हमारी होती है इलेक्ट्रोएक्टिव स्पेसीज होती हैं, या हम कह सकते हैं वो रिड्यूसिंग जो हमारे एक तरह से एजेंट होते हैं। एक चीज यहाँ पे और क्लियर कर दूं कि ये जो हमारा होता है यहाँ पे Polarography, उसमें जो हमारे वो रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं उनकी जो हमारी क्वांटिटेटिव एनालिसिस है उसको हम लोग अधिकतर यहाँ पे इस जो एनालिटिकल टेक्निक है उससे करने का काम करते हैं। तो इस कंडीशन में क्या है कि जो हमारे वहां पे होते हैं एक तरह से इलेक्ट्रो एक्टिव स्पीसीज होती हैं हमारे वो एक तरह से वो सोल्यूशन के अंदर, उसका हमें यहाँ पे वो डिफ्यूजन देखने को प्राप्त होता है। वो टुवर्ड्स द ड्रॉपिंग जो मरकरी इलेक्ट्रोड्स होते हैं, जो हम इनको हम लोग डीएमई से इंडिकेट करते हैं, इनकी ओर हमारे जो होते हैं इलेक्ट्रो एक्टिव स्पीसीज होती हैं उनका डिफ्यूजन देखने को प्राप्त होता है। तो अगर हम लोग ये जो हमारा वो डिफ्यूजन है उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमें जो हमारा होता है यहाँ पे पोटेंशियल ग्रेडियंट, उसका जब इन्फ्लुएंस होता है तो उसके अंडर में हमें यहाँ पे इनका डिफ्यूजन देखने को प्राप्त होता है। तो आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो भी हमारे होते हैं इलेक्ट्रो एक्टिव स्पीसीज होती हैं, ये हमारे एक तरह से ऐसे हमारे आयंस होते हैं वो जो कि उस प्लेस पे जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको वहां पे एक्सेप्ट करते हैं, हमारे इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रॉन को वहां पे एक तरह से एक्सेप्ट करते हैं और ये उस प्लेस पे जो हमारे होते हैं वो ड्रॉपिंग हमारे वो मरकरी इलेक्ट्रोड्स होते हैं उसकी ओर उनका मूवमेंट हमें वहां पे देखने को एक तरह से प्राप्त होता है। और इस कंडीशन में जब ये उस प्लेस पे उस तरफ वहां पे एक तरह से मूव करते हैं तो उस कंडीशन में जो हमारा इंडिकेटर इलेक्ट्रोड है उसमें हमें जो पोटेंशियल में चेंज है वो देखने को प्राप्त होता है। तो इस तरह से हम लोग जो भी हमारी एक हमारा इलेक्ट्रोलाइट का सोल्यूशन है उसके अंदर जो हम हमारे आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन को आसानी से कि वहां पे कितना जो करंट है वो फ्लो हो रहा है, वो हमारे वो करंट का कितना डिफ्यूजन हो रहा है उससे, और जो हमारे होते हैं आयनिक स्पीसीज है या हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रो एक्टिव स्पीसीज हैं हमारे आयंस हैं, उनकी जो कंसंट्रेशन है उनके बीच में हम लोग आसानी से एक रिलेशनशिप को यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारा वो डिफ्यूजन का इस प्लेस पे वो करंट होता है, अगर हम लोग उसको यहाँ पे एक्सप्रेस करना चाहें तो जो हमारी ILKOVIC Equation है उसको उपयोग करके इसको हम लोग आसानी से एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में जो हमारी इक्वेशन है ये हमारा I D is equal to six zero seven N into D की power half M two by three T one by six into C. तो इस प्लेस पे अगर जो हमारा होता है I D, हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो ये हमारा कहलाता है डिफ्यूजन का जो हमारा करंट होता है, ये हमारा यहाँ पे आईडी होता है। अगर हम लोग जो हमारा होता है एन, उस हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा वहां पे एक आयन होता है वो कितने नंबर ऑफ जो इलेक्ट्रॉन्स है उनको वहां पे ट्रांसफर करता है वो हमारा इस प्लेस पे होता है एन। अगर हम लोग जो हमारा डी है हम लोग उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारी होती हैं इलेक्ट्रो एक्टिव स्पीसीज होती हैं उसका जो डिफ्यूजन का कोफिशिएंट होता है वो हमारा यहाँ पे होता है डी। अगर हम लोग जो हमारा एम है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा होता है वो मरकरी होता है, उसका जो फ्लो का हमारा रेट होता है हमारे वो कैपिलरी के अंदर, वो हमारा यहाँ पे एम होता है। अगर हम लोग जो हमारा टी है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारी होती है यहाँ पे वो मरकरी, उसकी जो एक ड्रॉप है उसको वहां पे ड्रॉप होने में कितना जो टाइम है वो हमें अपने कैपिलरी में देखने को प्राप्त हो रहा है, वो हमारा यहाँ पे टी होता है। और जो हमारा सी है वो क्या है कि हमारे जो वहां पे आयंस हैं उनकी जो कंसंट्रेशन है वो यहाँ पे सी होता है। और जो हमारा सिक्स जीरो हमारा सेवन है ये एक प्रकार का हमारा होता है एक तरह से न्यूमेरिकल हमारा वो कांस्टेंट होता है। हमारे जो अलग अलग वो कांस्टेंट होते हैं वो जैसे कि जो हमारा होता है यहाँ पे फैराडे वो कांस्टेंट होता है, या जो हमारा वो मरकरी है उसकी जो हमारी वो डेंसिटी होती है, या जो हमारा इलेक्ट्रोड है, या हम कह सकते हैं कि जो हमारा एक तरह से वो मरकरी हमारा इलेक्ट्रोड है उसकी जो हमारी वो जियोमेट्री है, वो सब ये एक तरह से कांस्टेंट यहाँ पे इंक्लूड होके हमारा एक वो न्यूमेरिकल कांस्टेंट यहाँ पे हो जाता है जो कि सिक्स जीरो सेवन यहाँ पे होता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे एक तरह से बात करते हैं कि जो हमारा होगा एन वो हमारे एक पर्टिकुलर आयन के लिए कांस्टेंट होगा, जो हमारा एक तरह से डी होगा ये भी हमारे एक पर्टिकुलर आयन के लिए इस प्लेस पे यहाँ पे वो कांस्टेंट होगा, जो हमारा होगा एम होगा वो हमारा जो इलेक्ट्रोड है उसके लिए वहां पे वो कांस्टेंट होगा, जो हमारा होगा टी ये भी हमारे इलेक्ट्रोड के लिए इस प्लेस पे यहाँ पे कांस्टेंट होगा, और ये यहाँ पे हमारा कांस्टेंट ही है। तो इस कंडीशन में ये जब हमारे इतने जो है इस प्लेस पे यहाँ पे कांस्टेंट हो जाते हैं तो उस कंडीशन में जो हमारा आईडी है वो हमारा जो सी है उससे यहाँ पे डायरेक्टली एक तरह से वो रिलेटेड हो जाता है। तो इस कंडीशन में अगर हम लोग इस प्लेस पे यहाँ पे बात करते हैं कि जो भी हमारे यहाँ पे एक तरह से फैक्टर हैं, ऑल the factors वो रिमेन वो कांस्टेंट, अगर हमारे जो इस प्लेस पे वो जितने भी यहाँ पे एक तरह से फैक्टर हैं, एन है, डी है, एम है, टी है, ये अगर यहाँ पे एक तरह से कांस्टेंट होते हैं तो उस कंडीशन में जो हमारा वो डिफ्यूजन का यहाँ पे होता है करंट ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है the concentration of electroactive species C या जो हमारे आयंस हैं उनकी कंसंट्रेशन के ये यहाँ पे डायरेक्टली होता है प्रोपोर्शनल होता है। और ये जो हमारा होता है एक तरह से Polarography है उसका जो क्वांटिटेटिव हमारा एनालिसिस है उसका यहाँ पे एक तरह से बेसिस होता है। इसके थ्रू ही हम लोग यहाँ पे अब हमारा जो होता है Polarography उससे हम लोग क्वांटिटेटिव एनालिसिस अपने हमारे जो इलेक्ट्रोलाइट है उनकी यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस कंडीशन में अगर जो हमारे और यहाँ पे फैक्टर हैं एन है, डी है, एम है, टी है, अगर वो वहाँ पे कांस्टेंट होते हैं और जो हमारा वो सिक्स वो जीरो वो सेवन है वो एक प्रकार का हमारा वो न्यूमेरिकल यहाँ पे कांस्टेंट है, तो ये सब जब यहाँ पे इंक्लूड हो जाते हैं एक यहाँ पे कांस्टेंट हो जाता है तो उस कंडीशन में जो हमारा आईडी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हमारे कंसंट्रेशन के हो जाता है, या हम कह सकते हैं ID is equal to K into C. और इस प्लेस पे ये जो हमारा के है ये हमारे इन सब जो कांस्टेंट है उनको यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि वो हमारे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो ILKOVIC Equation को यहाँ पे अफेक्ट करते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला फैक्टर है वो है हमारा कंसंट्रेशन। तो जो भी हमारे यहाँ पे आयंस होते हैं या हम कह सकते हैं कि जो हमारे होते हैं एक तरह से जो इलेक्ट्रो वो रिड्यूसिबल हमारे आयंस होते हैं, या हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रो एक्टिव एक्टिव हमारी स्पेसीज होती हैं, उनकी जो हमारी कंसंट्रेशन है वो हमारा जो होता है डिफ्यूज़न का करंट उसके यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। इसके एक तरह से बारे में अभी ही हम लोग ने यहाँ पे बात किया है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी हमारा यहाँ पे होता है क्वांटिटेटिव हमारा एनालिसिस होता है, हमारी इस एनालिटिकल वो टेक्निक में इसका ये यहाँ पे होता है बेसिस होता है। तो इस कंडीशन में वो जितने ज़्यादा हमारे वहाँ पे आयंस होंगे उतना ही हमें वो ज़्यादा वहाँ पे जो करंट है उसका डिफ्यूज़न अपने जो हमारा होता है इलेक्ट्रोकेमिकल मेथड ऑफ हमारा एनालिसिस है या जो हमारा होता है एक तरह से Polarography है उसमें यहाँ पे देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद जो है हमारा अगला यहाँ पे फैक्टर वो है हमारा एक तरह से टेम्परेचर। तो अगर हम लोग इस प्लेस पे इसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारी होती है ILKOVIC हमारी इक्वेशन होती है, उसके अगर हम लोग जितने भी हमारे होते हैं एक तरह से पैरामीटर अगर उनके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा इस प्लेस पे होता है एन, उसको अगर हम लोग यहाँ पे छोड़ दें तो और हमारे जितने भी यहाँ पे होते हैं एक तरह से पैरामीटर वो हमारे टेम्परेचर के ऊपर यहाँ पे वो डिपेंड करते हैं। तो इस कंडीशन में हमें इस प्लेस पे इस चीज़ की आवश्यकता होती है कि जो भी हमारा इस प्लेस पे हम कह सकते हैं कि जो हमारा वो डिफ्यूज़न का वो कोफिशिएंट है, अगर हम लोग यहाँ पे वो, वो डी के बारे में बात करते हैं तो उसका भी हमारा जो टेम्परेचर है उससे एक तरह से वो काफ़ी हमें उस पर वेरिएशन उसके थ्रू देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में जब भी हम लोग हमारा जो होता है एक तरह से कह सकते हैं पोलरोग्राफिक हमारी वो सेल्स होती हैं, उसमें हम लोग वो जब अपनी एनालिसिस करते हैं तो उस कंडीशन में जो हमारी होती है एनालिसिस उसको हम लोग वहाँ पे कांस्टेंट टेम्परेचर पे करने का काम करते हैं। वो नहीं तो हमारी जो वहाँ पे होगी वो रीडिंग अगर टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन होगा तो उस कंडीशन में हमें जो हमारा वहाँ पे होगा रिजल्ट उसमें भी फ्लक्चुएशन देखने को प्राप्त होगा। उसके बाद में जो हमारा अगला है that is called the capillary वो कैरेक्टरिस्टिक। तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे होता है एक तरह से M two by three into वो टी जो वन बाई हमारा वो सिक्स होता है, ये हमारा एक तरह का वो कैपिलरी हमारा कांस्टेंट होता है। ये हमारी जो वहाँ पे इलेक्ट्रोड की ग्लास की हमारी ये होती है कैपिलरी, उसके ऊपर वहाँ पे वो डिपेंड करता है। तो इस कंडीशन में हमारा उस प्लेस पे जो वहाँ पे ग्लास है या हमारी जो ट्यूब है ग्लास की, उसकी जो हमारी वो लेंथ होती है उसके ऊपर वो डिपेंड करता है। उसमें जो हमारा होता है ओरिफिस, उसका जो हमारा होता है साइज या उसका जो कह सकते हैं कि वो होता है वो बोर साइज, उसके ऊपर भी वो डिपेंड करता है। उसका जो जो ड्रॉप है उसको उस प्लेस पे एक तरह से गिरने में जो वहाँ पे वो टाइम लगता है उसके ऊपर भी ये एक तरह से वो डिपेंड करता है। और जो भी हम उस प्लेस पे यूज़ करते हैं एक तरह से मरकरी, उसका जो हमारा प्रेशर है उसकी जो वहाँ पे हाइट है हमारा एक तरह से जो होता है वहाँ पे वो मरकरी वो रिजर्वर, उसकी जो हमारा प्रेशर और हाइट है उसके ऊपर भी हमारी ये जो होता है वो कैपिलरी कांस्टेंट, ये यहाँ पे वो डिपेंड करता है, ये हमारा यहाँ पे एक तरह से कैपिलरी वो कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे एक तरह से कहलाता है। और ये हमारा जो होता है करंट का डिफ्यूज़न उसको यहाँ पे अफेक्ट करने का काम करता है, तो इसको भी हमें यहाँ पे कांस्टेंट रखने की आवश्यकता होती है। उसके बाद में जो हमारा है अगला यहाँ पे factor that is called the viscosity. तो अगर हम लोग इसके बारे में बात करते हैं तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जो भी हमारा वहाँ पे होगी इलेक्ट्रो एक्टिव स्पेसीज हो, हो वहाँ पे होगी, उसका जो डिफ्यूज़न का रेट है वो हमारा जो मीडियम है, जो भी हमारा लिक्विड है, वहाँ पे उसकी विस्कोसिटी के ऊपर हमें डिपेंड होता हुआ देखने को प्राप्त होगा। तो जो हमारा लिक्विड वहाँ पे मीडियम है उसकी विस्कोसिटी जितनी ज़्यादा होगी उतना ही हमें वहाँ पे कम डिफ्यूज़न देखने को प्राप्त होगा, और उसकी विस्कोसिटी जितना कम होगी उतना ही हमें एक तरह से ज़्यादा डिफ्यूज़न वहाँ पे देखने को प्राप्त होगा। तो इस कंडीशन में जो हमारा वो डिफ्यूज़न का वो कोफिशिएंट होता है उसका, उसके ऊपर इसका हमें प्रभाव देखने को प्राप्त होता है। तो इस कंडीशन में भी हमें इसकी जो स्टडी है, हमारी जो स्टडी है उस कंडीशन में जो भी हमारा मीडियम है उसकी विस्कोसिटी वहाँ पे कांस्टेंट रखने की आवश्यकता होती है। तो ये जो हमारी विस्कोसिटी है ये हमारे जो टेम्परेचर है उसके ऊपर भी वो डिपेंड करती है। तो अगर हम लोग टेम्परेचर को कांस्टेंट रखते हैं तो विस्कोसिटी भी हमारे मीडियम की वहाँ पे कांस्टेंट होती है। उसके बाद में है, है हमारा एक तरह से अंतिम है height of the mercury column. तो जो भी हमारा वहाँ पे होता है मरकरी कॉलम, उसकी जो हमारी हाइट है उसको भी हमें अपने एक्सपेरिमेंट के दौरान कांस्टेंट मेंटेन रखने की आवश्यकता होती है। तो I think so जो भी हमारा था यहाँ पे Polarography, उसका इंट्रोडक्शन, उसका जो हमारा प्रिंसिपल है और जो हमारा है ILKOVIC Equation, उसके जो फैक्टर्स हैं वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.